Everyone is talking about top 20 or top 25 upcoming cars in 2023 बट हम भीड के बारे में बात में करने वाले हैं मैंने cherry-pick की हैं आपके लिए 5 cars जो game changers होने वाली हैं 2023 में So, इन cars के बारे में बात करते हैं Game changer car वही हो सकती है जो car brand अपने customers के बारे में सोचे उनकी need सुने और relevant changes लाए अपने गाड़ी में और ऐसी ही एक game changer car है महिंद्रा थार 2023 में लाँच कर रहा है महिंद्रा अपनी थार का 5-door version अभी तक महिंद्रा थार एक car enthusiast के लिए ही बनी हुई थी वो जिनको बहुत पसंद थी ये गाड़ी वो ये गाड़ी लेते थे और पर हम इसको अपनी primary car नहीं बना पाते थे एक family car ये नहीं बन पाती थी इसलिए ये आपकी एक secondary car की तरह रह सकती थी इसलिए सब लोग इसको नहीं ले पाते थे पर अब 23 में Mahindra अपनी 5-door version निकाल रहा है जो आपकी primary car बन सकती है और आप इसको ले सकते हैं अब मेरी लिस्ट में second car की बात करते हैं और वह है Tata Harrier & Safari अगर आप मेरे वीडियो देखते हैं तो आपको पता होगा कि मेरे पात Safari है और मेरा comment section बहरा रहता है safari की बुराइयों से और मैंने भी काफी बार acknowledge किया है कि कौन से ऐसे features हैं जो Tata Harrier & Safari में must have है और anticipated है कि in 2023 Tata लेके आने वाला है facelift version of Tata Harrier & Safari जहां पे 4x4 हो सकती है जहां पे better infotainment system हो सकता है जहां पे 360 degree camera हो सकता है इस गाड़ी में So definitely I am really excited for it and it is going to be a game changer So जो थोड काफ मेरे list में है उस brand में तो अपने customers की really सुनी अभी तक ये काफ बहुत ही expensive SUVs बनाती थी बट अब ये sub 4 meter range में आ रहे हैं मैं बात कर रहे हूँ जीप के So jeep लेके आ रहा है अपने jeep compass in sub 4 meter और ये segment में सबसे ज़ादा SUVs बिकती हैं और अब आप jeep के quality और performance पा सकते हैं in sub 4 meter and in affordable category तो ये मुझे तो बहुत excite किया इसने और मेरे लिए बन गई third in my game changer तो जो जो फोट कार मेरी list में है वो उस car brand से है जिसे global and cap से बहुत मार पिड़ी है इस car brand की कोई भी car कभी तीन rating से उपर ला ही नहीं पाई है global and cap में even तीन rating के 00 ratings भी मिली है कास में मैं बात कर रही हूँ Hyundai की और वैसे हमने भी Hyundai के गाडियों को बहुत सुनाया है because it lacks in the basic safety and security features but finally Hyundai ने हमारी सुन ली है और लेकर आ रही है in 2023 Hyundai Krata का facelift version जहां पर they have taken care of all the safety features एकनम advanced safety features जो available है right now in market वो सब लेके आ रही है Hyundai अपने Krata का facelift version में जैसे सुनने में आया है अड़ास के साथ आने वाली है airbags होने वाले है multiple airbags, six airbags होने वाले है side airbags होने वाले है tyre pressure monitoring होने वाले है 360D का वाले होने वाले है so let's see कि यह सब के साथ रदा आती है और अगर आ रही है then definitely this is a game changer in 2022 अब भूप्टेश्चेंजर के बारे में बात कर रहे हैं जो है यह electric cars के साथ आ रही है even 2023 में बहुत सारी electric cars launch हो रही है पर मैं आपके लिए इन सारी cars में से एक specific car लेकर आई हूं और वो है Mahindra XUV 400 Mahindra XUV 400 electric version में आ रही है और जो एंटिस्पेटेड है कि जिसके range होगी 500 km अगर यह सही है then definitely this car is going to be a dream changer क्योंकि हमें Mahindra के सारी qualities मिल रही होंगे इस गाड़ी में विद आ पार्फुल and a max range electric version so definitely यह एक game changer होने वाली है and that's why it is number 5 in my list so these were the upcoming game changer cars अब कमें सेक्शन में फिल कर दीजिए कि आप को किसी गाड़ी से क्या expectation है क्या demand है या क्या wish है और मेरे की comment सेक्शन में नहीं आप जाके बड़े कार जो यूटुबर्स है उनके कमें सेक्शन में वे जाके लिखिए कि आप एक कार से क्या expect करते हैं because you never know social media is very powerful आप की कार ब्रांड हो बात सुन ले और उसके नए पेसलिफ वर्जिए में आप की दिमांड पूरी हो जाए so I hope that happens and this was the video guys I will see you in another one झाफ झाफ